Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. Class ninth science का ये सैम्पल पेपर है, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। पहला क्वेश्चन है, सीमा विजिटेड आ नेशनल। देखिए आप लोगों को इसका पीडीएफ जो है ना वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। तो Seema visited a natural gas compressing unit and found that the gas can be liquefied under specific conditions of temperature and pressure. While sharing her experience with friends, she got confused. Help her identify the correct set of condition. तो देखो सीमा जो है ना, वो एक यूनिट पे गई जिसमें नेचुरल गैस को कंप्रेस किया जाता है, यानी कि जैसे नेचुरल गैस होती है जो हम लोग एलपीजी सिलेंडर यूज़ करते हैं, इसमें भी तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होती है, कंप्रेस करके सिलेंडर में भरा जाता है। अब किस टेम्परेचर या फिर प्रेशर कंडीशन में ऐसा हो पाता है, तो इसका जो आंसर आ जाएगा टेम्परेचर लो रखा जाता है और प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो C is the correct option. आप लोगों भी ट्राई करिए कि कमेंट बॉक्स में साथ ही साथ आप आंसर देते चलें। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, on converting 25 degree Celsius, 38 degree और 66 degree to Kelvin scale the correct answer is. तो सिंपल सा फॉर्मूला है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, rusting of an article made up of iron. तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रस्टिंग हो जाती है आयरन के आर्टिकल पे, उसको तो हम लोग कोरोजन बोलते हैं, और कोरोजन एक केमिकल चेंज होता है। नेक्स्ट देखिए, tincture iodine has antiseptic properties. ये सोल्यूशन कैसे बनता है टिंचर आयोडीन? तो हमें तो ये पता है कि टिंचर आयोडीन क्या है, एंटीसेप्टिक सोल्यूशन है। तो आयोडीन को अल्कोहल में हम लोग डिप करते हैं। नेक्स्ट देखो, chemical symbol for nitrogen gas. तो नाइट्रोजन गैस का जो केमिकल सिंबल होता है वो हमारा N to होता है, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट uh, देखो बच्चा कि which of the following correctly represent the electronic distribution in the magnesium atom. तो करेक्ट जो है आप, हाँ आप मेरे को इसका एटॉमिक नंबर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। तो मैं आपको आंसर बता देती हूँ, इससे ही आप हेल्प से बताइए कि भाई ज़रा इसका एटॉमिक जो नंबर है वो क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है, Rutherford's alpha particle scattering experiment resulted. तो अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट जो था उससे क्या हुआ था कि भाई न्यूक्लियस एक कुछ सॉलिड सा है वो डिस्कवर हुआ था, nucleus of an atom. Chromosomes are made up of, जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो किससे बने हुए होते हैं, डीएनए से बने होते हैं और प्रोटीन से बने हुए रहते हैं। गर्थ ऑफ स्टेम इंक्रीजेस, किस वजह से इंक्रीज होती है गर्थ?
इंटरसेलरी मेरिस्टेम की वजह से ऐसा होता है। नेक्स्ट देखो, particle is moving in a circular path of radius R, displacement after half a circle would be. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट वो हो जाएगा सी। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Shortest distance between two point होता है। यहाँ से स्टार्ट किया, हाफ अ सर्कल मूव किया तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ? आर यहाँ तक हुआ, R plus R two R displacement हो गया। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन है, a goalkeeper in a game of football pulls his hand backwards after holding the ball short at the goal, this enables the keeper. तो वो क्या करता है, जो गोल कीपर होता है वो अपने हाथ पीछे की तरफ कर देता है थोड़े टाइम के लिए। वो ऐसा क्यों करता है? तो ताकि फोर्स जो है उस पर जो लगी है वो थोड़ी सी reduce, reduce the force exerted by ball on hands, reduce करने के लिए फोर्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, the gravitational force between two objects is F. ठीक है, दो ऑब्जेक्ट हैं, इनका ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो एफ है। If mass of both objects are half, mass जो है उन दोनों को अगर हम हाफ कर दें और इनका जो डिस्टेंस है ये का यही रहे, पहले एम था, एम वन एम टू था, फिर उसके बाद एम वन बाय टू और एम टू बाय टू हो गया है। अगर उन दोनों का जो डिस्टेंस है वो हाफ कर दिया जाए तो ग्रेविटेशनल फोर्स उनके बीच में क्या हो जाएगा? तो देखो ग्रेविटेशनल फोर्स उनका हो जाएगा एफ बाय फोर, है ना। Which of the following is not the unit of energy? इनमें से यूनिट ऑफ एनर्जी कौन सा नहीं है? तो भाई जूल है, ये है, ये है, किलोवाट एनर्जी का यूनिट हमारे पास नहीं होता। When we change feeble sound to loud sound we इनके, जब हम बहुत ही धीमी आवाज़ को बहुत ही तेज़ आवाज़ में चेंज करते हैं तो हम उसके एम्पलीट्यूड को बढ़ा रहे होते हैं। नेक्स्ट है, which one is an oil yielding plant among the following, मतलब ऑयल कौन कौन से प्लांट से निकलता है? इनमें से तो भाई सनफ्लावर से ही ऑयल निकलता है, बाकी सब में से ऑयल नहीं होता। नेक्स्ट देखिए सिक्सटीन है, ion of an element has three positive charge. ठीक है, तीन पॉजिटिव चार्ज हैं। अब mass number of atom, mass जो है, मास नंबर है ट्वेंटी सेवन और न्यूट्रॉन्स जो हैं वो फोर्टीन हैं। What is the number of electrons in the ion? तो कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? सिंपल सा आंसर हो जाएगा उसमें दस इलेक्ट्रॉन्स हमें यहाँ पर मिलने वाले हैं। नेक्स्ट देखिए, in which of the following question a statement of assertion, ठीक है, असर्शन रीजन है, तो असर्शन है on burning magnesium in oxygen, ठीक है, mass of magnesium oxide formed is equal to the total mass of magnesium oxide. तो एम जी ओ को आप लोगों ने बर्न किया तो आप लोगों को बराबर बराबर मास मिल गया, ऐसा असर्शन करा जा रहा है। फिर है केमिकल सब्सटेंस जो एलिमेंट्स होते हैं वो हमेशा डेफिनेट प्रोपोर्शन में होते हैं, तो दोनों ही करेक्ट हो जाएंगे, इसका आंसर ए हो जाएगा। Both assertion and reason are correct और R is the correct explanation of A.
असर्शन है permanent tissue is composed of mature cells. Permanent tissue mature cell के बने होते हैं। ठीक है, चलो देखते हैं। रीज़न है कि जो meristematic cell, meristematic tissue is a group of actively dividing cell. ये तो भाई हमारा पास जो असर्शन रीजन है दोनों के दोनों सही हैं, बट जो रीज़न है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसलिए बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए असर्शन है कि ऑब्जेक्ट may acquire acceleration even if it is moving at a constant speed, सही बात है। With change in the direction of motion object can acquire acceleration, ये भी सही बात है, तो दोनों करेक्ट है। लास्ट है a winded toy car when placed on floor starts moving. ठीक है, देखते हैं आगे। Toy car has kinetic energy toward stored in it which facilitate its motion. तो देखो असर्शन ट्रू है बट जो रीज़न है वो हमारा सही नहीं है। सेक्शन बी हमारा जो आ जाता है, Alka was making tea in the kettle. तो अलका जो है वो चाय बना रही है। सडनली उसको बहुत ही तेज़ की हीट लग गई और, अ, from the pull off of steam gushing out of the spout of the, देखिए केटल ऐसी होती है ना, इसमें से वो चाय बनाई थी, बहुत ही तेज़ से ना धुआँ निकल गया और उसको लगा कि भाई स्टीम जो होती है, जो धुआँ होता है, उसका टेम्परेचर क्या पानी से ज़्यादा होता है क्या? तो नहीं, देखो टेम्परेचर तो दोनों का वाटर एंड स्टीम का हंड्रेड डिग्री सेल्सियस ही है, स्टीम एंड वाटर दोनों का, बट स्टीम जो होती है ना उसकी जो होती है वो एनर्जी ज़्यादा होती है स्टीम में, और उसका लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन की वजह से स्टीम में एनर्जी ज़्यादा होती है। तो आप लोग ये लिख सकते हैं steam has more energy, steam has more energy, ठीक है, because of latent heat of vaporization, ठीक है, इनकी ज़्यादा होती है because of latent heat of vaporization, ठीक है। नेक्स्ट देखो, give the formula of compounds formed from the following set of element. तो carbon chloride, carbon and chloride और सोडियम एंड ऑक्सीजन। तो कार्बन क्लोराइड से तो भाई कार्बन ऑक्स कार्बन से और क्लोराइड से क्या बनता है, कार्बन क्लोराइड बनता है, और इससे बनता है सोडियम ऑक्साइड। सोडियम ऑक्साइड हमारा इससे बन जाएगा। वैसे कार्बन क्लोराइड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, if a potted plant is covered with a glass, ठीक है, प्लांट है, आपने उसको एक ग्लास जार से कवर कर दिया है, उसमें से वेपर अपीयर हो रही हैं, ठीक है, बूंदे बूंदे दिख रही हैं, क्यों? सिंपल सा इसका है ट्रांसपिरेशन, है ना, ट्रांसपिरेशन वहाँ पर हो रहा होता है।
Differentiate the following activities on the basis of V voluntary and involuntary. Voluntary ठीक है, जो आप अपनी मर्जी से कर रहे हैं, इनवॉलेंट्री जो अपने आप हो रहा है। जंपिंग ऑफ फ्रॉग, फ्रॉग जो जंप करता है वो अपनी मर्जी से कर रहा होता है, है ना। पंपिंग ऑफ हार्ट, आप अपनी मर्जी से अपना हार्ट नहीं पंप कर रहे हैं, वो खुद से ही, मतलब वॉलेंट्री का मतलब था जो आप अपनी मन से कर रहे हैं, और इनवॉलेंट्री जो खुद से हो रहा है। राइटिंग विद हैंड आप मन से कर रहे हैं, वॉलेंट्री है। Movement of chocolate in your intestine, intestine के अंदर आपके हाथ से मुंह में नहीं, आपकी बॉडी में, तो वो तो इनवॉलेंट्री हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 25 है, rocket is moving up with a velocity v, ठीक है, रॉकेट we velocity से जा रहा है। If velocity of rocket suddenly triple हो जाए तो ratio of two kinetic energy क्या होगा। तो देखो यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, इधर कर देती हूँ मैं। यहाँ पर क्या है, initial velocity, initial velocity v है और फाइनल वेलोसिटी जो है वो थ्री we है। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। फिर उसके बाद फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या है हमारी, half m three V square, है ना। तो थ्री थ्री जो नाइन, यहाँ पे नाइन एम वी स्क्वायर ये हो जाएगा, है ना। अब इनका अगर हम लोग रेशियो करेंगे, इनिशियल और फाइनल, इनका रेशियो करेंगे तो हाफ एम वी स्क्वायर और ये हो जाएगा nine by two M V square. M V square से एम वी स्क्वायर कट जाएगा, नीचे वाले टू से नीचे वाला टू, तो हमारे पास जो रेशियो आ जाएगा वो आ जाएगा वन रेशियो नाइन, है ना। वन रेशियो नाइन हमारे पास यहाँ पर आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं list of two useful traits in improved crop. तो इम्प्रूव्ड क्रॉप जो होती हैं उसमें कई सारी ट्रेट होती हैं। हायर यील्ड आप कह सकते हैं कि उसकी जो उपज होती है ना वो ज़्यादा होती है। दूसरा जो है आप लोग कह सकते हैं, वो कह सकते हैं न्यूट्रिशन क्वालिटी इम्प्रूव हो जाती है, improved nutritional, improved nutritional quality. और भी आप एक और आप कह सकते हैं कि उसका क्या हो जाता है, डिज़ायर्ड एग्रोनॉमिक करेक्टरिस्टिक आप लोग उसमें डाल सकते हैं, जो भी उसमें आपको डालनी है, डिज़ायर्ड एग्रोनॉमिक करेक्टरिस्टिक। इस तरीके से कई सारी करेक्टरिस्टिक आपकी होती हैं जब डाल सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, you want to wear your favourite shirt to a party but the problem is that it is still wet after a wash. What step would you take to dry it faster? तो प्रेस कर सकते हैं, सिंपल सा, हम लोग तो घर में यही करते हैं, है ना। बट आप क्या करेंगे, बेसिकली प्रेस करने से भी आप क्या कर रहे हैं, रेट ऑफ इवेपोरेशन को इंक्रीज कर रहे हैं, है ना। रेट ऑफ इवेपोरेशन, को आप लोग क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। तो रेट ऑफ इवेपोरेशन इंक्रीज करने से जो पानी होगा वो आसानी से उड़ जाएगा। बस आप लोग क्या क्या कर सकते हैं, पहली चीज़ जो देखो भाई बुकों में तो जो भी लिखी हो आप लोग वो क्या है, हम तो प्रेस करते हैं, है ना, बट हम लोग को एग्जाम में लिख लिख के क्या आना पड़ेगा कि हम क्या करेंगे, उसका सरफेस एरिया बढ़ा देंगे। मतलब अगर वो बिल्कुल सुखड़ी हुई पड़ी हुई है तो हम उसको फैला करके सुखा देंगे, इंक्रीज द सरफेस एरिया, ठीक है, ताकि वो ज़्यादा इवेपोरेशन उसमें हो जाए, इंक्रीज सरफेस एरिया, है ना। दूसरा आप लोग क्या कर सकते हैं, दूसरा आप लोग कर सकते हैं आ, कि टेम्परेचर आप ज़्यादा कर देंगे, है ना। और फिर उसके बाद तीसरा आप क्या कर सकते हैं, विंड की स्पीड तेज़ हवा में चलती हुई में आप लोग डाल दीजिए। बेसिकली हम तो प्रेस ही करते हैं। <laughs> नेक्स्ट है, why are lysosomes known as suicide bags of the cell. तो जो लाइसोसोम्स होते हैं वो सुसाइड बैग्स इसलिए उनको कहा जाता है because cell gets damage during disturbance in cellular metabolism. तो लाइसोसोम्स बस्ट हो जाते हैं और डाइजेस्टिव एंजाइम जो है रिलीज करता है, ठीक है, डाइजेस्टिव ओन सेल, वो खुद को ही खा जाता है। बेसिकली आप लोग यहाँ लिखेंगे सेल्स गेट्स डैमेज्ड, ठीक है, cells gets damaged during disturbance, cells gets damage during disturbance in cellular metabolism, during disturbance in cellular metabolism. और लाइसोसोम बस्ट हो जाते हैं और वो खुद को ही डाइजेस्ट कर लेते हैं, ये हो जाता है। और which organelle control most of the activities of the cell, nucleus, nucleus करता है कंट्रोल। नेक्स्ट है differenti different components of xylem and draw a living component. तो जाइलम के जो डिफरेंट कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, होते हैं हमारे ट्रैकाइड्स, है ना, वेसल्स होते हैं, और हमारा पैरेन्काइमा होता है, और फाइबर्स होते हैं, है ना। अब आपको ड्रॉ करना है तो ऐसे ऐसे करके, है ना, ऐसे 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 न्यूक्लियस आ गया, फिर साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म आ गया और न्यूक्लियस आ गया, है ना, तो ये हो गया। नेक्स्ट है the velocity time graph show करता है मोशन ऑफ द साइक्लिस्ट, ठीक है। यहाँ से फिर हमें उसकी एक्सेलरेशन फाइंड करनी है, वेलोसिटी फाइंड करनी है और distance covered by the cyclist in fifteen seconds, ठीक है, यहाँ पे सेकेंड कर लो। तो वेलोसिटी जो है, I am so sorry.